Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास टेंथ Geography की बुक का जो चैप्टर है Mineral and Energy Resources के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। पहला क्वेश्चन है, write two uses of mica and also areas famous for mica deposit. तो माइका क्या है? एक Mineral है, तो इसके दो यूज़ बताने हैं और कहाँ कहाँ पर ये मिलता है वो बताना है। तो देखिए यूजेस अगर हम लोग देखें तो यूजेस क्या क्या होते हैं माइका के, तो यूजेस हैं ये देखिए, used in electric and electronic industries, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक इंडस्ट्रीज़, इलेक्ट्रिक, ठीक है, और इलेक्ट्रिक कार्स और इलेक्ट्रॉनिक्स जो भी वायर्स वगैरह, इन सब में माइका का इस्तेमाल किया जाता है। एरियाज़ कहाँ कहाँ पर ये मिलता है, तो देखिए गया, हज़ारीबाग, झारखंड। तो मैं आपको ना हिंट्स दे रही हूँ सिर्फ आंसर्स के, है ना, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इनके हिंट है। तो जैसे कि हमारा जो देश है उसमें कहाँ पर मिलता है माइका, एक तो राजस्थान में मिलता है, अजमेर और बेवाड़, बेवाड़ अजमेर राजस्थान में माइका मिलता है, और गया हजीराबाद झारखंड में। तो कहाँ कहाँ पर मिलता है माइका, ज़रा देखते हैं मैप में। तो ये देखिए राजस्थान, यहाँ पर आपको माइका मिलता है, ठीक है, और झारखंड यहाँ पे इधर गया हज़ारीबाग, ठीक है, और माइका यहाँ पर बेवाड़ में भी मिलता है। तो राजस्थान और झारखंड में माइका हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are three types of coal. तीन तरीके के कोल कौन-कौन से हैं? Write one difference of each type of coal. तो तीन टाइप के कोल कौन-कौन से हैं? तो थ्री टाइप्स ऑफ कोल हैं लिग्नाइट, बिटुमिनस एंड एंथ्रासाइट। तो लिग्नाइट, बिटुमिनस, एंथ्रासाइट, ये तीन टाइप के कोल हैं। तो लिग्नाइट कोल क्या होता है? ये लो ग्रेड का होता है, मतलब इसमें कार्बन, देखिए कोई भी जो कोल है वो अच्छा कैसे होगा, ख़राब कैसे होगा? जिस कोल में कार्बन की मात्रा ज़्यादा होगी, कार्बन कंटेंट ज़्यादा होगा, तो वो अच्छा कोल होगा, वो अच्छे से उसकी जो हीटिंग कैपेसिटी होगी वो ज़्यादा होगी। तो lignite coal low grade brown coal soft होता है, सॉफ्ट होता है विद हाई मॉइस्चर कंटेंट, मतलब इसमें पानी का कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है। और इंडिया में ये नाइवेली तमिलनाडु, तो लिग्नाइट कोल इंडिया में कहाँ पर मिलता है? नाइवेली तमिलनाडु, मतलब देखिए इस वाले रीजन पे, यहाँ पर नाइवेली, नाइवेली है ना, तमिलनाडु में हमें लिग्नाइट क्या मिलता है यहाँ पे? लिग्नाइट कोल, लिग्नाइट कोल हम लोगों को नाइवेली तमिलनाडु में मिलता है, यहाँ पर इधर, ठीक है। और फिर उसके बाद हम लोगों को क्या बताया जा रहा है? बिटुमिनस कोल। तो it contains around 60 to 80% of carbon content. Anthracite coal best quality contains more than 80% of carbon content. तो ये जो है ना बिटुमिनस एंथ्रासाइट, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी के कोल होते हैं, इसमें मॉइस्चर कंटेंट काफ़ी ज़्यादा कम होता है और कार्बन क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो एंथ्रासाइट सबसे अच्छी क्वालिटी का होता है, फिर बिटुमिनस, फिर होता है लिग्नाइट, और फोर्थ होता है पीट। पीट तो मतलब बहुत ही बेकार होता है और उसमें बहुत ज़्यादा धुआँ निकलता है और आग बहुत ज़्यादा कम जलती है उसमें। तो फोर्थ क्वालिटी का है पीट। तो बिटुमिनस सबसे अच्छा है, एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, फिर लिग्नाइट और फिर जो है पीट।
तो ये लिग्नाइट ही इंडिया में ज़्यादा मिलता है, बिटुमिनस एंथ्रासाइट इंडिया में काफ़ी कम मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है वो है what are geothermal energy. Geothermal energy क्या है? What are the two experimental projects of geothermal energy in India? तो आंसर देखिए इसका, geothermal energy refers to heat and electricity produced by using the heat from the interior of the earth. तो अर्थ के अंदर से जो हीट निकल रही है ना, अर्थ के इंटीरियर में से जो हीट निकल रही है, उस हीट से अगर आप लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर लें, उस हीट से अगर आप लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर लें तो वो आपकी जियोथर्मल एनर्जी बन जाएगी। ठीक है, तो geothermal energy refers to the heat and electricity produced by using the heat from the interior of the earth. और कहाँ कहाँ पर है ये? तो पूगा वैली लद्दाख में, Parvati valley near Manikaran in Himachal Pradesh. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कहाँ कहाँ पर जियोथर्मल एनर्जी के प्रोजेक्ट्स हम लोग एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं। पूगा वैली लद्दाख में, लद्दाख कहाँ पड़ता है? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, और Parvati valley near Manikaran in Himachal Pradesh, Parvati valley near Manikaran in Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश ये रहा, देखिए हिमाचल प्रदेश और इसमें ठीक है पार्वती वैली, पार्वती वैली किसकी? जियोथर्मल एनर्जी के लिए। और ये लद्दाख है, लद्दाख में लद्दाख सॉरी लद्दाख पूगा वैली, पूगा वैली, ठीक है, लद्दाख पूगा वैली जियोथर्मल एनर्जी के लिए। तो ये हमने मैप में भी आपको बता दिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये हमने देख लिया जियोथर्मल एनर्जी का। और why mining activity is often called a killer industry. Mining को हम लोग किलर इंडस्ट्री क्यों कहते हैं? तीन रीज़न बताने हैं। तो देखिए काफ़ी ज़्यादा हाई रिस्क के इन्वॉल्व होता है। Due to poisonous fumes mines are vulnerable to workers for pulmonary disease. तो देखिए इसमें ना जो माइंस होती है ज़मीन के अंदर होती है, लोग बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर में ज़मीन के अंदर जाके काम कर रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा जहरीली गैसेस निकलती हैं, पल्मोनरी डिसीज़ मतलब जो हमारी हार्ट से, लंग से, स्पेशली लंग से रिलेटेड डिसीजेज हो जाते हैं क्योंकि काफ़ी मिट्टी राख वगैरह बॉडी में जाती है। Risk of collapse of mine roofs and fires in coal mines. तो जो कोल माइंस होती है ज़मीन के अंदर होती है तो उसकी जो रूफ है कई बार उसके भी गिरने का डर होता है, उससे भी डेथ हो जाती है और कोल माइंस में कई बार आग भी लग जाती है। वाटर सोर्सेज गेट्स कंटामिनेटेड। और क्या नुकसान होता है, किलर इंडस्ट्री क्यों कहते हैं कि वाटर रिसोर्सेज में काफ़ी ज़्यादा गंदगी इससे चली जाती है, तो बहुत ज़्यादा पॉइजनस फ्यूम्स निकलती हैं तो इससे पल्मोनरी डिसीज़ भी हो सकती हैं, जैसे कि लंग्स से रिलेटेड डिसीज़ हो सकती हैं। और रिस्क जो उसकी रूफ होती है वो गिरने का डर रहता है और फायर्स जो हैं कई बार आग भी लग जाती हैं कोल माइंस में। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है give three reasons in favour of using atomic energy. तो एटॉमिक एनर्जी को यूज़ करने के फेवर में आप लोगों को तीन रीज़न देने हैं। तो देखिए इसका आंसर है coal and natural gas are exhaustible. तो आपको एटॉमिक एनर्जी क्यों इस्तेमाल करनी चाहिए? तो देखिए कोल हो गई, नेचुरल गैस हो गई, ये कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी है ना। इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा है कि भाई हमारे जो सोर्सेज ऑफ एनर्जी है वो कन्वेंशनल है और नॉन कन्वेंशनल है। तो जो एटॉमिक एनर्जी है वो नॉन कन्वेंशनल में आती है। नॉन कन्वेंशनल वो होते हैं जो मतलब एग्जॉस्ट नहीं होंगे, है ना। एग्जॉस्ट का मतलब होता है खत्म हो जाएंगे। तो कोल और नेचुरल गैस एक ना एक दिन खत्म हो जाएंगे। Abundant deposits of uranium and thorium जो है वो प्रेजेंट है इंडिया में, तो उससे एटॉमिक एनर्जी हम बना सकते हैं। Most developed countries are utilising this energy successfully, तो ये बहुत ज़्यादा डेवलप कंट्रीज इस का यूज़ कर रहे हैं। और it can be useful, तो ये जो है it it can be useful in fields of medicine and agriculture. तो मेडिसिन में यानी कि दवाइयों में और खेती में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। Hydel energy is not satisfactory due to environmental issues. तो हाइडल एनर्जी से एनवायरमेंटल इश्यूज भी होते हैं जो पानी से जनरेट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, तो एटॉमिक एनर्जी एक अच्छा सोर्स हो सकता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why does solar energy in Rajasthan have great potential as non conventional source of energy. तो non conventional source of energy Rajasthan में सोलर एनर्जी क्यों, मतलब क्योंकि सोलर राजस्थान में क्या होता है, हॉट और ड्राई रीजन है, स्काई जो है वो क्लियर होता है ऑलमोस्ट होल ईयर, है ना। इंस्टॉलेशन भी इसका चीप होता है, सस्ता पड़ता है, रिन्यूएबल एनर्जी है, पॉल्यूशन फ्री है और गवर्नमेंट भी इसको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन दे रही है। तो सोलर एनर्जी जो है सबसे पहली चीज़ तो भैया पॉल्यूशन फ्री है, पॉल्यूशन नहीं करती है। फिर उसके बाद चीप, सस्ती भी पड़ने लगी है अब तो काफ़ी ज़्यादा, और ऐसे एरियाज़ में अपने घर पे आप इंस्टॉल कर सकते हैं, आपको किसी और की ज़रूरत नहीं है। तो ये काफ़ी सारे ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन कि अब राजस्थान को भी हटा दें तो भाई सोलर एनर्जी ही क्यों इंपॉर्टेंट है हमारे देश के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how can we conserve energy resources in India. India में हम लोग एनर्जी रिसोर्सेज को किस तरीके से कंजर्व कर सकते हैं, कैसे बचा सकते हैं। तो देखिए इसका आंसर है using public transport instead of individual vehicles. तो हम लोग अकेले अकेले एक कार में एक इंसान जा रहा है उसकी बजाय बसेस का, है ना, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करें तो हम एनर्जी बचा सकते हैं। Switching off electricity when not in use, जब आप रूम में ना हो तो लाइट और पंखे बंद कर दें। यूजिंग पावर सेविंग डिवाइसेस, ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करें जिससे पावर बचे, जैसे कि एलईडीज़ का इस्तेमाल करें और बल्ब का इस्तेमाल ना करें, बल्ब में बहुत ज़्यादा पावर जाती है, है ना। Use of non conventional source of energy as they are renewable and eco friendly. तो नॉन कन्वेंशनल जैसे कि सोलर एनर्जी का इस्तेमाल करें, सोलर हो गया, विंड हो गया, है ना, और न्यूक्लियर एनर्जी हो गया, तो इन एनर्जी का इस्तेमाल करें क्योंकि ये क्लीन होती हैं और एनवायरनमेंट को नुकसान कम पहुंचाती हैं। In automobiles electrical motor should be introduced, है ना, इलेक्ट्रिक मोटर का, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का इस्तेमाल करना चाहिए। Intensified exploration and research of new sources of energy. तो हम किस तरीके से इंडिया में एनर्जी रिसोर्सेज क्या कर सकते हैं, हम लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं और हम लोग R and D research and development कर सकते हैं ताकि इस फील्ड में हम लोग काफ़ी आगे बढ़ सकें, है ना। आगे हम लोग कुछ मैप देख लेते हैं जो इसमें इंपॉर्टेंट है, थोड़े बहुत हमने अभी देख ही भी लिए थे। न्यूक्लियर पावर प्लांट्स आप लोगों से एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कहाँ कहाँ पर हैं। तो देखिए तारापुर न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो है महाराष्ट्र में, तार महाराष्ट्र में है Tarapur nuclear power plant. Kaiga, Kaiga nuclear power plant जो है वो है कर्नाटक में, ठीक है। तो कैगा कर्नाटक में है, तारापुर महाराष्ट्र में है, है ना। और Kalpakkam, Kalpakkam nuclear power plant कहाँ है, तमिलनाडु में है। और यूपी में भी है nuclear power plant Narora, UP में नरौरा न्यूक्लियर पावर प्लांट है और राजस्थान में न्यूक्लियर पावर प्लांट है रावत भाटा। तो ये जो है ना न्यूक्लियर पावर प्लांट, ये आप लोगों से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो Rawat Bhata nuclear power plant Rajasthan में है, नरौरा जो है न्यूक्लियर पावर प्लांट वो यूपी में है और महाराष्ट्र में तारापुर न्यूक्लियर पावर प्लांट है और कर्नाटक में कैगा है और तमिलनाडु में कालपक्कम है। अब आपसे थर्मल पावर प्लांट के बारे में अगर पूछे, थर्मल पावर प्लांट तो वैसे कम पूछा जाता है, फिर भी नाइवेली तमिलनाडु में और फिर तलचर जो है उड़ीसा में है और कोरबा है इधर झारखंड सॉरी छत्तीसगढ़ में। तो इस तरीके से आप लोगों से वैसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं। कुछ क्वेश्चंस थे, अब देखते हैं कि नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज कौन से होते हैं। नॉन कन्वेंशनल जो रिन्यू हो सकते हैं, दोबारा से आ सकते हैं, जैसे कि wind energy, solar energy, hydro power, biomass energy, है ना। और ये जो है रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी हैं। और नॉन रिन्यूएबल जो रिन्यू नहीं हो सकते तो न्यूक्लियर एनर्जी एक बार यूज़ कर लिया तो कर लिया, बट इससे है ना नेचुरल गैस, कोल और फोसिल फ्यूल। तो बेसिकली आप लोग लिखेंगे अगर नॉन रिन्यूएबल में कोल, ठीक है, natural gas, coal, natural gas और petroleum, coal, petroleum, natural gas जो है वो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हैं। और कुछ चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट हैं आप लोगों से ये पूछा जा सकता है कि रैट होल माइनिंग क्या होती है। तो नॉर्थ ईस्टर्न एरियाज़ में क्या होता है ना, बहुत ही छोटी-छोटी सी माइंस होती हैं, उसमें छोटे-छोटे बच्चों को घुसा दिया जाता है और उनसे जो है कोयला वगैरह निकाला जाता है। तो छोटी-छोटी होती है ना, बहुत छोटी-छोटी टनल होती हैं, इसलिए उनको रैट होल माइनिंग कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। प्लेसर डिपॉजिट्स क्या होते हैं, देखिए mineral that occur as alluvial fans in sands of valley floors and in the base of hill. तो बहुत ही मतलब सैंड में बेसिकली जो मिट्टी में मिलते हैं ना डिपॉजिट्स मिनरल्स के, उनको प्लेसर डिपॉजिट्स हम लोग बोल देते हैं। मैग्नेटाइट क्या है, it is the finest iron ore with a high content of seventy percent, मतलब सत्तर परसेंट तक इसमें कोयला होता है मैग्नेटाइट आयरन ओर में, ठीक है, सॉरी सेवेंटी परसेंट तक आयरन होता है, कोयला बोला। हेमेटाइट ओर क्या होता है, स्लाइटली लोअर आयरन कंटेंट होता है इसमें फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट। तो ये कुछ एनर्जी रिसोर्सेज के बारे में था। फिर अगर ये तो हम लोगों ने चैप्टर में बता ही रखा है कि किस तरीके से हम लोग जो मिनरल्स को निकाल सकते हैं, तो लोड्स एंड वेन्स क्रैक्स में से निकाल सकते हैं, बेड बिल्कुल लेयर्स होती हैं ज़मीन के अंदर, फिर प्लेसर डिपॉजिट मिट्टी में होता है, ओशन वाटर्स यानी कि समुद्र में से भी मिनरल्स निकाल सकते हैं, है ना, और residual mass of weathered material जो जैसे कि रॉक्स बिल्कुल ज़्यादा ख़राब हो जाती हैं, फिर उसमें भी कई बार मिनरल्स मिल जाते हैं। आयरन ओर, आयरन ओर क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा आयरन इंडिया में अबेंडेंट है, काफ़ी ज़्यादा एरिया में हमारे देश में आयरन मिलता है। मैग्नेटाइट और हेमेटाइट आयरन होता है, कहाँ कहाँ मिलता है, उड़ीसा में, है ना, दुर्ग बस्तर चंद्रपुर बेल्ट में हमें मिलता है, गोवा में भी मिलता है, महाराष्ट्र में भी मिलता है। तो आयरन ओर का जो आपका मैप है वो भी इंपॉर्टेंट है। स्टेट्स याद कर लीजिए, मैप में भर दीजिएगा, महाराष्ट्र में है, गोवा में है, उड़ीसा में है, ठीक है। और फिर आयरन ओर, फिर आयरन ओर के बाद मेटेलिक मिनरल्स आयरन ओर होते हैं। एक तो इंपॉर्टेंट ये भी है कि मेटेलिक मिनरल्स कौन-कौन से होते हैं, तो आप एक आयरन याद रखिए कि मेटल है और एक मैंगनीज़, आयरन, मैंगनीज़ ये जो हैं ये मेटेलिक मिनरल्स हैं। तो आयरन किस किस एरिया में मिलता है? बेसिकली आप लोग उड़ीसा भर दीजिएगा जब भी एग्जाम में आएगा। मैंगनीज़ ये स्टील में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है and alloy, bleaching powder, paint, insecticides Orissa में। मैंगनीज़ कहाँ पे मिलता है आपको? उड़ीसा में। तो उड़ीसा में आप लोगों को आयरन भी मिलेगा और आप लोगों को मैंगनीज़ भी उड़ीसा में मिल जाएगा, ठीक है। और नॉन मेटेलिक मिनरल्स में कॉपर आता है, used in electric cables, chemical industries, Madhya Pradesh, Jharkhand में। Bauxites, aluminium is extracted, light metal. Bauxite क्या होता है? नॉन मेटेलिक Mineral है, एल्यूमिनियम बॉक्साइट से ही निकाला जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। और उड़ीसा में आपको मिलेगा। तो देखिए उड़ीसा में क्या क्या मिल रहा है आपको? आयरन भी मिल रहा है उड़ीसा में, आपको मैंगनीज़ भी मिल रहा है और बॉक्साइट भी मिल रहा है, है ना। आयरन मतलब उड़ीसा में बहुत कुछ मिलता है। कॉपर जो है वो इलेक्ट्रिक इंडस्ट्रीज़ में काफ़ी ज़्यादा, इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री में बहुत इस्तेमाल होता है, केबल वायर्स वगैरह, और मध्य प्रदेश झारखंड में कॉपर मिलता है। फिर आप लोगों से अगर पूछा जाए कि मेटेलिक मिनरल्स में के, मेटेलिक मिनरल्स के भी दो टाइप होते हैं, है ना। एक फेरस जैसे कि iron, manganese, nickel, cobalt, non ferrous copper, lead, tin, जो मतलब जिसमें फे-, फेरस का मतलब जिसमें आयरन होता है, नॉन फेरस का मतलब है जिसमें आयरन नहीं होता। तो आयरन जिसमें होता है तो आयरन ओर में आयरन होता है, मैंगनीज़ में आयरन होता है, निकल में, कोबाल्ट में, है ना। तो बिल्कुल याद कर लीजिए ये वाली चीज़ कि आयरन, मेटेलिक मिनरल्स हमारे दो टाइप के होते हैं, एक होता है फेरस जिसमें आयरन होता है और एक होता है नॉन फेरस। तो एक फेरस यानी कि एक तो आयरन ओर, आयरन ही हो गया, है ना, फेरस का मतलब ही आयरन होता है। फिर उसके बाद manganese, iron ore, manganese, nickel, cobalt, ये फेरस आ गए। नॉन फेरस में आप लोग कॉपर, कॉपर, लेड, है ना, कॉपर हो गया, लेड हो गया, टिन, बॉक्साइट, ये सब। तो ये कुछ हम लोगों ने छोटे-छोटे से नोट्स भी देख लिए और इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हमने देख लिए। तो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.